अब हम आज तो आज बास ता शोना सब्सक्राव हैं आज अज और आज आज की स्टांट करते हैं वीडियू स्टांट करने से पहले में बतादू अगर आप मेरे चैनल पे नूओ है तो मेरे चैनल को लाइक शर्ट सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बैल आइकन दबा दीजिए जिसमें आपको मेरी वीडियो के सारे नोटिफिकेशन्स और न्यू लेटिस अब्डेट मिलती रहे यहाँ पर आपको ऑनलाइन ब्यूटी पालर का कोर्स आतमे ओनलाइन मेने डिजाइन्स और बेस्ट प्रोड़क के रिवीव मिलेंगे और घरेलू निसके मिलेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसे कि आप देख सकते ह मेरे पास गेलवे कंपनी का फ्रूट पंच फेश वाश है इसका मैं रिवीव आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तो सबसे पहले मैं बता दू कि अगर आप कोई सभी प्रोड़क लेते हैं तो सबसे पहले आपको उसका एक्सपारी डेट और मैनिसेक्टर डेट देखना हो क्योंकि यह हमारी स्कीन के लिए बहुत ही जरूरी है कि अगर हम लोग कोई सभी प्रोड़क इस्तिमाल कर रहे हैं तो उसके जानकारी ले ले इसका जो प्राइज है 121 रुपीज है जो की बहुत ही सस्ता है इसली एफ्रोडेबल है और यह 100 ग्राम्स का पैकेट है तो इसक पीछे सारी डीटेल दी हुई है साथ में गेलवे कंपनी का मार्क भी दिया हुआ है यह कौन-कौन सी स्कीन टाइप वाले यूज कर सकते हैं यह ओली स्कीन ड्राय स्कीन कॉंबिनेशन स्कीन और सेंसिटिव स्कीन वाले यूज कर सकते हैं अगर आपकी स्कीन पे ज़्याद वाइट हेट्स होते हैं उसको आने से कंट्रोल करता है ब्लेक हेट्स और वाइट हेट्स इस वज़े से होते हैं क्योंकि हमारी स्कीन में ऑईल बनता है जिसकी वज़े से ऑईल की वज़े से हमारे फेस पे बहुत सादा गंदे की जमने की वज़े से ब्लेक हेट्स वाइट्स हो जाते है यह हमारी स्कीन के अंदर तक जाके हमारे फेस को क्लीन करता है डर्ट को निकालता है और हमें ग्लोइंग स्कीन देता है साथ में स्कीन वाइटनिंग भी करता है और हमारे फेस पे आने से जो जुरिया होती है वो भी रोपता है बहुत सारे लोगों के आखों पे मा आप इसको एजिली खोल सकते हैं and open कर सकते हैं बंद कर सकते हैं और इसको आप कोहीं पी पीजिली ट्रेवल के टाइम लेके जा सकते हैं इसके इधर आप इसका MRP देख सकते हैं यह प्रोड़क्त मैंने यूज़ किया है इस वज़े से मैं आपके साथ इसका रिव्यू शेयर कर रही हूँ और आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन दबा जादा पिंपल वगेरा आने लग जाएंगे तो आप प्लीज इसको रोग दीजिए अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो इसका जो रिव्यू है आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि आपके साथ कौन कौन सा पेस इंफेक्शन में आपको हाल्पनी है या बैड रिव दमान पीए प्रापल्म हुआ है जिसके वजह से आपको इसका गुड इफक्ट मिला रोग कि इसका यूज़ करने का तरीक्ऽ का आपको इसे दिन में तीन टाइम यूज करना है अच्छे तरीके से मसाज करना है फिर इसे वाश आफ कर देना है तो थेंक यू सो मच पर वचिंग मैं वीडियो